अंतरास्ट्री फैशन डिजाइनर मुम्ताज खान किसी परीचे के महताज नहीं है भुपाल के मुम्ताज खान ने बाग प्रिंट को पूरे विश्व में पहचान दे लाई फैशन और ग्लेमर की दुनिया में लोगप्री बनाया व्यक्तित्व विकास के गुरू के तोर पर भी आव विक्यात 18 में SDF International Icon Fashion Designer of the Year से आपको नवाजा गया मुम्ताज खान के खाते में कई सम्मान और पुरुसकार धर्ज है मुम्ताज ने फिल्म इनकस्टेडी में आईवरी प्रडक्शन हालीबूट के साथ अपने केरियर के शुरुआत की मद्धिश के आदिवासियों के बाग दावू प्रिंट के साथ चंदेरी और महिश्वरी बटिक को आपने फैशन वीक का सबनाया सितारों से चमचमाती दुनिया में बाग प्रिंट के खुबसूरत कोट, पेंट, गाउन, जैकेट, शेरवानी, दूला, दुलहन के खुबसूरत कपडे डिजाइन किये लोगों को आश्चरी चकित करते हैं फैशन में सूती खादी के प्रकर्धिक प्रिंट का चलन शुरू हुआ 23 अंतरास्ट्रे और रास्ट्रे फैशन वीक में आपने इन प्रिंट्स को पहचान दिलाई मुम्ताज अपने पारंपरिक प्रिंट्स के फैबरिक और इंडियन पेस्टन कट्स के लिए जाने जाते हैं जर्दोजी कला पर काम कर चुके हैं और उससे भी आप दीरे दीरे लोग प्रिय बना रहे हैं रुपेले पर्दे के तमाम सितारे मुम्ताज की कला के मुरीद हैं और हम उनसे सुनना चाहेंगे नमस्कार मैं जैसा सभी लोग कह रहे हैं कि दखल नियूस का बहुत शुक्र गुजार हूँ मैं अनुराग जी और शिफाली जी का सही में तहे दिल से शुक्र गुजार हूँ वो इसलिए कि मद्य पर्देश के इस तरह के मंच पर फैशन को तो कभी कोई जगा नहीं मिलती उन्होंने क्योंकि फैशन को कुछ अलग तरीके से जाना जाता है उसको देश भक्ती और परदेश सेवा से बिलकुल भी नहीं जोड़ा जाता और मैंने सिर्फ परदेश सेवा ही किये और देश सेवा ही किये मैंने फैशन के जरीए मद्य परदेश के जो प्रिंट्स हैं और जो वीव्स हैं यहां के और जो यहां के कारीगर हैं जरी जर्दोजी का काम है मैंने उसको आगे बढ़ाने की कोशिश की अपने आपको नहीं और यही वजा है के आज बाग प्रिंट को हिंदुस्तान के हर बड़ा डिजाइनर जानता है शहरों में लोग जानते हैं उसको और उसके बारे में पूछते हैं और अनुराग जी पहले ऐसे इनसान हैं कलापार की हैं जिन्होंने मुझसे इस बारे में बात की थी और बहुत लंबी बात की थी और उन्होंने बहुत सारे सवाल किये थे तो उनका भी एक सवाल था इसके बारे में के क्यों ऐसा कर रहा हैं तो मैंने का ये तो प्रदेश की एक बहुत बड़े सेमिनार में गया था जहां पर हिंदुस्तान के हर स्टेट के वीव के बारे में और पृरिंट के बारे में बात की जा रही थी और वहां पर कहा गया मध्यप्रदेश को ओवरलुक करके हम आगे बढ़ रहे थे तब से मुझे लगा कि लोग हमारे पास तो है भुपाल के लोग जानते हैं, मद्यप्रदेश के लोग जानते हैं बाक पृरिंट को लेकिन बाकी लोग इसको कम जानते हैं और मैंने वहां से अपना सफर शुरू किया और इसके उपर बहुत वरक्शोप की रिसर्च किया, सरकारी तो कोई मदद कभी ना मिली ना ली, क्योंकि ये मेरा काम था, मेरा मौबत थी, अपने शहर से, अपने प्रदेश से, मैंने वह वाला काम किया, और इससे बाग काम किया है, इसकी वजह से ये अवार्ड मिल रहा है, मैं इसके लिए आपका बहुत शुक्र गुजार हूँ, इन सबकी बिलकुल मैंने तमन्ना नहीं की थी, लेकिन बहुत शुक्रिया आपने मेरी कला को पहचाना, और प्रदेश सेवा और देश भक्ती को पहचाना, प्रदेश सेवा है, बहुत बहुत शुक्रिया.